नमस्कार, मैं अल्ताफ और आप देख रहे हैं the Kantap. Nagaland के ओटिंग में सेना की फायरिंग में चौदह लोगों के मारे जाने के मामले में केंद्र सरकार ने एस I T जांच के आदेश दिए। एस I T को मामले की जांच करके एक महीने के अंदर रिपोर्ट सरकार को सौंपनी। साथ ही मामले में सेना ने भी कोर्ट ऑफ इंक्वायरी बैठा दी है। लेकिन इसी बीच Nagaland में सेना के खिलाफ गो बैक के नारे लगने लगे हैं। वहां के लोग Nagaland की सेना के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। विजेता सिंह नाम की एक पत्रकार ने अपने ट्विटर पर एक वीडियो जारी किया है, जिसमें साफ तौर पर देखा जा सकता है कि किस तरह Nagaland के लोग Nagaland की सेना के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। आप भी देखिए।
चलो चलो, turn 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 back, turn back, turn back.
देश के आंतरिक गतिविधि मामलों की जिम्मेदारी देश के गृह मंत्री Amit Shah की है, लेकिन उनके शासनकाल में कभी सरेआम पुलिस की पिटाई होती है तो कभी सेना की बेइज्जती। लेकिन फिर भी वह एक ही बात बोलते हैं कि देश में सब अच्छा है। Nagaland की सेना के द्वारा हुई चौदह लोगों की मौत पर उन्होंने कहा कि ये अनजाने में हुआ एक घटना है जिसका हमें खेद है। पहले आप पूरी बात सुनिए Amit Shah की।
भारतीय सेना को Nagaland के Mon जिले के तिजित क्षेत्र में तिरु गांव के पास उग्रवादियों की आवाजाही की सूचना मिली थी। इसके आधार पर सेना के इक्कीस पैरा कमांडो के एक दस्ते ने दिनांक चार बारह दो हज़ार इक्कीस की शाम को संदिग्ध क्षेत्र में एम्बुश लगाया था। एम्बुश के दौरान एक वाहन एम्बुश के स्थान के समीप पहुंचा, उसे रुकने का इशारा और प्रयास किया गया। रुकने की बजाय वाहन द्वारा उस जगह से तेजी से निकलने का प्रयास किया गया, जिसके उपरांत इस आशंका पर कि वाहन में संदिग्ध विद्रोही जा रहे थे, वाहन पर गोली चलाई गई, जिससे वाहन में सवार आठ व्यक्तियों में से छह व्यक्तियों की मृत्यु हुई। बाद में ये गलत पहचान का मामला पाया गया। जो दो लोग घायल हुए थे उन्हें सेना द्वारा ही इलाज हेतु नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र में ले जाया गया। यह समाचार प्राप्त होने के बाद स्थानिक ग्रामीणों ने सेना की टुकड़ी को घेर लिया, दो वाहनों को जला दिया और उन पर हमला किया। इसके परिणाम स्वरूप सुरक्षा बल के एक जवान की मृत्यु हो गई, तथा कई अन्य जवान घायल हो गए। अपनी सुरक्षा में तथा भीड़ को तितर बितर करने के लिए सुरक्षा बलों को गोली चलानी पड़ी, जिससे सात और नागरिकों की मृत्यु हो गई तथा कुछ अन्य घायल हो गए। स्थानीय प्रशासन और पुलिस ने स्थिति को सामान्य करने के प्रयास किए हैं। अभी स्थिति तनावपूर्ण लेकिन नियंत्रण में बनी हुई है।
Amit Shah ने एक बार भी सेना की बुराई नहीं की, ना ही उनकी गलती गिनाई और ना ही AFSPA कानून के बारे में बात की, जिसकी वजह से यह घटना हुई। अगर आप AFSPA कानून के बारे में जानना चाहते हैं तो इसी चैनल में आप देख सकते हैं मेरी दूसरी वीडियो, जिसमें मैंने AFSPA कानून पर विस्तार से बात की है। तो खैर, Amit Shah ने एक बार भी Nagaland में मारे गए लोगों को मुआवजे की बात नहीं की, ना ही उनके परिवार वालों के लिए कुछ कहा। लेकिन वहीं इस घटना के बाद बीजेपी के ही नेता और Nagaland के सीएम नेफ्यू रियो और मेघालय के सीएम कोनराड सांगमा ने गृह मंत्री Amit Shah से राज्यों में AFSPA कानून हटाए जाने की मांग की है। वहीं इस कानून को लेकर ए I am I am के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने क्या कहा, आप भी सुनिए।
See, if you see the history of AFSPA after independent India, this bill was introduced by G B Pant only for Nagaland. And this is nothing but a license to kill people. And there will be no, so far no justice has been done whenever uh, people have been killed, because uh, the Armed Forces Special Powers Act allows uh, that special powers to, to, to be used. And, and uh, in last uh, ten fifteen years, I think hardly one or two permissions have been given. So in this case of this, this uh, barbaric killing of seventeen laborers in, in, in Nagaland, no justice will be done. I'm, I'm pretty much sure, because uh, the security forces will be, will be using AFSPA, and the government uh, will not give permission to prosecute them, because so far not a single officer has been arrested. How, how is this possible that uh, you, you cannot uh, differentiate between laborers and, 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 and terrorists and separatists?
Jignesh Mevani ने Nagaland के सीएम नेफ्यू रियो का समर्थन करते हुए AFSPA कानून की बात की है और उसे हटाने की अपील की है। अब सवाल उठता है कि जिस कानून का विरोध विपक्ष के साथ साथ खुद बीजेपी के नेता भी कर रहे हैं, तो उस कानून को Amit Shah क्यों नहीं हटाते? नेफ्यू रियो ने Amit Shah से सवाल किया है कि जब Nagaland में आतंकवादियों की कोई गतिविधि ही नहीं है तो यहाँ AFSPA कानून क्यों लागू किया गया? खैर, ये Amit Shah का शासन है, यहाँ कुछ भी संभव है, चाहे नलके से खुद को फांसी लगाना हो या सड़क पर चलते आम नागरिक को आतंकवादी साबित करना हो। तो खैर, आप भी Nagaland में हुए इस घटना पर अपनी आवाज़ उठाइए और उन लोगों को इंसाफ दिलाने में हमारा सहयोग कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आगे किसी आम नागरिक के साथ ऐसा ना हो। तो खैर, मुझे दीजिए इजाज़त और बाकी देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे मेरे साथ और देखते रहना The Kantap. धन्यवाद।